कुरुंथियों के नाम पॉलूस प्रेरित की पहली पत्री बारवा अध्याएं कि यिश्यु प्रभु है। बरदान तो कई प्रकार के हैं, परंतु आत्मा एक ही है, और सेवा भी कई प्रकार की हैं, परंतु प्रभु एक ही है, और प्रभावशाली कार्य कई प्रकार के हैं, परंतु परमेश्वर एक ही है, जो सब में हर प्रकार का प्रभाव उत्पन करत किन्तु सब के लाभ पहुचाने के लिए हर एक को आत्मा का प्रकाश दिया जाता है, क्योंकि एक को आत्मा के दौरा बुद्धी की बातें दी जाती हैं, और दूसरे को उसी आत्मा के अनुसार ज्यान की बातें, और किसी को उसी आत्मा से विश्वास और किसी को उसी एक आत्मा से चंगा करने का वर्दान दिया जाता है। फिर किसी को सामर्थ के काम करने की शक्ती और किसी को भविश्धवानी की और किसी को आत्माओं की परक और किसी को अनेक परकार की भाशा और किसी को भाशाओं का अ एक आत्मा करवाता है और जिसे जो चाहता है वह बांट देता है। क्योंकि जिस प्रकार देह तो एक है और उसके अंग बहुत से हैं और उस एक देह के सब अंग बहुत होने पर भी सब मिलकर एक ही देह हैं उसी प्रकार मसी भी है। एक ही आत्मा पिलाया गया, इसलिए कि देह में एक ही अंग नहीं, परन्तु भहुत से हैं। परंतु सचमुच, परमेश्वर ने अंगों को अपनी इच्छा के अनुसार एक-एक करके देह में रखा है। यदि वे सब एक ही अंग होते, तो देह कहां होती। परंतु अब अंग तो भहुत से हैं, परंतु देह एक ही है। आंक हाथ से नहीं कह सकती कि मुझे तेरा प्रयोजन नहीं, और न सिर्फ पाउं से कह सकता है कि मुझे तुम्हारा प्रयोजन नहीं। परंतु देह के वे अंग जो औरों से निर्बल देख पड़ते हैं, बहुत ही आवश्यक हैं। और देह के जिन अंगों को हम आदर की फिर भी हमारे शुभाइमान अंगों को इसका प्रियोजन नहीं, परंतु परमेश्वर ने देह को ऐसा बना दिया है, कि जिस अंग को घटी थी, उसी को और भी बहुत आदर हो, ताकि देह में फूट न पड़े, परंतु अंग एक दूसरे की बराबर चिंटा करें, इसलिए यदि एक अंग दुख पाता है, तो सब अंग उसके साथ दुख पाते हैं, और यदि एक अंग की बढाई होती है, तो उसके साथ सब अंग आनंद मनाते हैं, इसी प्रकार तुम सब मिलकर मसीह की देहो और अलग-अलग उसके अंग हो, और परमेश्वर ने कलीसिया में अल अलग व्यक्ति नियुक्त किये हैं, प्रथम प्रेरित, दूसरे भविश द्वक्ता, तीसरे शिक्षक, फिर सामर्थ के काम करने वाले, फिर चंगा करने वाले, और उपकार करने वाले, और प्रधान और नाना प्रकार की भाशा बोलने वाले, क्या सब प्रेरित हैं, क्या सब भविश्द्वत्ना हैं? क्या सब उपदेशक हैं? क्या सब सामर्थ के काम करने वाले हैं? क्या सब को चंगा करने का बरदान मिला है? क्या सब नानप्रकार की भाषा बोलते हैं? क्या सब अनुवात करते हैं? तुम बड़ी से बड़ी बरदानों के धुन में रहो. परंतु मै तुम्हें और भी सबसे उत्तम मार्ग बताता हूँ.